Hello student, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए जो CSIR-NET Chemical Science का एग्जाम देने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसी अटेम्प्टिंग Strategy के बारे में बात करेंगे जिससे कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है एंड रिजल्ट पर। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसी अटेम्प्टिंग Strategy है, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि CSIR-NET Chemical Science के एग्जाम में आप जानते हैं कि तीन सेक्शन होते हैं, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। पार्ट ए में टोटल 20 क्वेश्चंस होते हैं जिसमें से 15 क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने होते हैं। पार्ट बी में टोटल 40 क्वेश्चंस होते हैं जिसमें से 35 क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करने होते हैं और पार्ट सी में 60 क्वेश्चन होते हैं जिसमें से 25 क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करने होते हैं। पार्ट ए और पार्ट बी 2 मार्क्स के होते हैं हर क्वेश्चन, वहीं पार्ट सी में होते हैं 4 मार्क्स के क्वेश्चन। तो यहीं पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Strategy छुपी हुई है कि हमें जब भी पेपर हम अटेम्प्ट करते हैं तो सबसे पहले कौन से पार्ट को देखना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये डाउट होता है कि पहले पार्ट ए करें, पार्ट बी करें या पार्ट सी करें। और कई बार आपने देखा होगा, अपने सीनियर्स से आपने ये सुना होगा कि मुझे उस पेपर में ये क्वेश्चन आता था लेकिन मैं अटेम्प्ट नहीं कर पाया due to lack of time. तो आपके साथ ऐसा ना हो, इसके लिए मैं फ्रेंड्स एक बहुत ही ट्राइड एंड टेस्टेड टेक्निक है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि आप अगर CSIR-NET Chemical Science का एग्जाम देते हैं अच्छी प्रिपरेशन के साथ तो सबसे पहले आपको अटेम्प्ट करना चाहिए पार्ट सी। पार्ट सी एक बहुत ही बिग एलिफेंट है। टोटल वहां से आपको 60 क्वेश्चंस होंगे और उन 60 क्वेश्चंस में से आपको सेलेक्ट करने हैं वो बेहतरीन 25 क्वेश्चन जो कि आप 100% श्योर हो कि मैं अच्छे से करेक्ट आंसर इनका कर ही लूंगा। तो अगर आप वहां से वो 25 क्वेश्चन पिक कर लेते हैं, और मैं ये आपको बता सकता हूं फ्रेंड्स कि 25 क्वेश्चन में से आप देखेंगे कि 10 या 12 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि आप इजीली बहुत ही कम समय में उन्हें कर लेंगे, लेकिन कुछ ऐसे 10 से 12 ट्रिकी क्वेश्चन होंगे जो कि आपका टाइम भी लेंगे। तो अगर आप एक फ्रेश माइंड के साथ जब उन ट्रिकी क्वेश्चन को भी सॉल्व करोगे तो ये चांसेस ज़्यादा होंगे कि आप उन्हें अच्छे से और सही से कर लोगे। जब आप पार्ट सी अच्छे से कर लेते हो और आपको इन बिटवीन ऐसा लगता है कि कोई ऐसे 2-3 क्वेश्चन हैं जो कि बहुत ज़्यादा टाइम ले रहे हैं, तो उन्हें उस समय आप छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप 20 क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर लेते हो तो भी आगे चलकर आपके सेलेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। उसके बाद आप पार्ट बी में आ जाइए। पार्ट बी में टोटल आपको 40 क्वेश्चन होंगे और वहां से अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है तो आप 35 क्वेश्चन इजीली ढूंढ लोगे और उन्हें आप बहुत ही कम समय में, मैं आपको ये कह सकता हूं कि आप 30 से 40 मिनट में वो 35 क्वेश्चन इजीली कर सकते हो। उसके बाद आ जाता है पार्ट ए। पार्ट ए में हम जानते हैं कि रीजनिंग और एप्टीट्यूड से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, तो वो अगर आपके 4, 5, 6, 7 जितने सही होते हैं वो अच्छी बात है, और उसके बाद जो ट्रिकी क्वेश्चन आपसे छूट गए थे उन्हें भी आप समय दे सकते हो। फ्रेंड्स, जब भी हम किसी टॉपर का इंटरव्यू सुनते हैं तो सबसे यूनिक बात जो उनमें लगती है वो होती है उनका टाइम मैनेजमेंट। तो टाइम मैनेजमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सेलेक्ट होने के लिए, और CSIR NET में भी टाइम मैनेजमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि जो 25 क्वेश्चंस होते हैं पार्ट सी के, वो हर क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप उन क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे तो कितना ज़्यादा आपके सेलेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और एक बात csir net chemical science के सभी स्टूडेंट को कहना चाहूँगा कि आप एग्जाम से पहले जितने मॉक टेस्ट हो सकते हैं वो दीजिए, जितने क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रैक्टिस कर सकते हैं करिए, क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रैक्टिस आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट करके, और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर दीजिएगा। Thank you for watching this video.